ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਪਲਾ ਦੇ। बड़ा तगड़ा गाना है सर, क्या गाने गा रहे हो सर, जिसके लिए आए हैं वो। करूंगा आमीना बबीता चुन्नू। आमीना वाले सेक्शन में क्या है, वो आपकी रीडिंग स्किल चेक करेगा, मतलब आप अच्छे से पढ़ के समझ पाते हो कि नहीं, आपने कोई इंग्लिश के सेंटेंस पढ़ा, वो 5 नंबर का, 4 नंबर की समरी और 1 नंबर का क्या देना, टाइटल देना है। फिर ऐसे ही दूसरा पैराग्राफ होगा, वो भी 10 नंबर का, पोस्टर बनाना है, समझ आएगी नहीं, पोस्टर आएगा। फिर उसके बाद पोस्टर में भी आर होगा, 2 पोस्टर बनाने होंगे, आप पैटर्न देख लेना, पोस्टर बनाने की वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा। मतलब बुक में से कितना आएगा, बुक में से देखो ध्यान से, आपको एक पोइम, पोइम का कोई भी पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसमें से सवाल पूछे जाएंगे 4 नंबर के, ठीक है। फिर उसके बाद, अ, बुक पेपर आ गया है, अब आपने पढ़ना शुरू कर देना है, ठीक है। अब ये नहीं सोचना है कि यार मैं आज नहीं कल पढ़ूंगी, कल नहीं परसों पढ़ूंगी, एक बेहतरीन तरीके से टाइम टेबल बनाओ। हाय एवरीवन, रुखसाना, फरजाना, मीर, वानी, शेख साहब, मुबशिर चौधरी, बशीर साहब, अंसारी साहब, रोहन गोयल, पीयूष, रुद्राक्ष, सरदीप सिंह, क्या हालचाल? सब बढ़िया, सब बढ़िया सर। आ, कहंदी हुंदी सी चाह दा कप पला दे, बड़ा तगड़ा गाना है सर, क्या गाने गा रहे हो सर, जिसके लिए आए हैं वो चीज तो बता दीजिए, क्या चीज है। Your English paper is here, class 11th, class 11th, ये याद रखना। कौन सी क्लास है आपकी? क्लास 11th के लिए बात कर रहे हैं आज हम। बड़ी प्यारी क्लास होती है 11th, बहुत प्यारी। बच्चा शुरू शुरू में ढीला होता है, एंड में आके पता चलता है कितना सिलेबस है, और फिर एक महीने में सिलेबस तैयार करता है। आपके साथ तो मोई मोई भी हो गया है। कल डेट शीट आपकी आई है और डेट शीट में जो पेपर पहले थे वो बाद में हो गए और जो बाद में थे वो पहले हो गए। जो मैथ तैयार कर रहे हैं आज वो इंग्लिश तैयार कर रहे हैं। इसलिए तो आपकी थोड़ी मदद करने के लिए मैंने सोचा मैं आपको इंग्लिश का पैटर्न समझा देता हूं कि इंग्लिश कैसे आती है। वेरी गुड सर, आपने अच्छा सोचा। बशीर साहब, वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक दे दीजिए और अपनी प्रेजेंस शो करने के लिए, मेरे से बात करने के लिए कमेंट, आप कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा खुला है। अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए, जैसे टेंथ वाले बच्चे कमेंट कर रहे हैं और उनका बहुत फायदा हुआ है। सारा पेपर जो मैं बताता था वही आता था। बात समझ आई कि नहीं आई? अच्छा जी, पिटारा खोलते हैं बशीर साहब, पहले आप देख लो पै-, पेपर पैटर्न कैसा है। पेपर पैटर्न क्या है? पेपर में 3 सेक्शन हैं। 3 सेक्शन में क्या है? That is section A, section B, section C. जल्दी जल्दी बात करूंगा। आमीना, बबीता, चुन्नू। आमीना वाले सेक्शन में क्या है, वो आपकी रीडिंग स्किल चेक करेगा, मतलब आप अच्छे से पढ़ के समझ पाते हो कि नहीं, आपने कोई इंग्लिश के सेंटेंस पढ़ा वो समझ आया कि नहीं आया, तो वो रीडिंग स्किल है। इसमें 2 क्वेश्चन बनेंगे 10 नंबर के, टोटल 20 नंबर बनेंगे। बात समझे कि नहीं है? फिर सेक्शन बी में राइटिंग स्किल है, इसमें आपको ईमेल लिखना पड़ेगा, लेटर लिखना पड़ेगा, रिपोर्ट लिखना पड़ेगा, पोस्टर बनाना पड़ेगा, और ये सारा भी 30 नंबर का। बात समझे कि नहीं है? उसके बाद है सेक्शन सी लिटरेचर, बुक में से आएंगे 30 नंबर के क्वेश्चन और इसमें आर वगैरह भी होगा। टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, इंग्लिश का पेपर आसान आने वाला है। बहुत सारे बच्चों को इंग्लिश का पेपर आसान ही लगने वाला है। ओके सर ओके सर, हम आपकी बात समझ रहे हैं। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो आप ध्यान से देखो तो सेक्शन ए में रीडिंग स्किल है, एक बहुत बड़ा पैराग्राफ आपको दिया जाएगा, आपको आराम से उसको पढ़ना पड़ेगा, उसको समझना पड़ेगा। फिर उसके बाद पहले सवाल में उसका नोट बनाना है, उसकी समरी लिखनी है और उसको टाइटल देना है। क्या बनाना है? नोट पाँच नंबर का, चार नंबर की समरी और एक नंबर का क्या देना है? टाइटल देना है। फिर ऐसे ही दूसरा पैराग्राफ होगा, वो भी दस नंबर का है, दस नंबर का है और उसको पूरा अच्छे से रीड करना है और उसके आगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, ब्लैंक्स होंगी, उन दस क्वेश्चनों को आपको क्या करना है? आंसर करना है। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, तो टोटल सेक्शन ए में से बीस नंबर होंगे। ये हलवा सवाल है, हलवा सवाल जो आपको आसानी से आ सकते हैं। फिर सेक्शन बी है, सेक्शन बी में राइटिंग स्किल है। राइटिंग स्किल का मतलब हो गया कि आपको लिखना कितने अच्छे से आता है, ग्रामेटिक कौन सी मिस्टेक करते हो, हैंडराइटिंग कैसी है। तो पहला जो है वो है कि your institute health care hospital has decided to organise decided to organise an organ donation camp, organ donation camp, दिल को डोनेट कर दिया, आँख को donate, create awareness about the cause, dwarf poster. सबसे पहले क्या बनाना है? पोस्टर बनाना है। समझ आएगी नहीं? पोस्टर आएगा। फिर उसके बाद पोस्टर में भी आर होगा, दो पोस्टर बनाने होंगे। आप पैटर्न देख लेना, पोस्टर बनाने की वीडियो का लिंक मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देख लेना पोस्टर कैसे बनाते हैं। दो क्वेश्चन होंगे, आर होगा बीच में। उसके बाद क्या है? उसके बाद ये है कि that is that is letter लिखना होगा। लेटर या तो किसी एडिटर, न्यूज एडिटर को लिखना होगा या letter to the direction directorate of education को लिखना पड़ेगा। बात समझे कि नहीं है? और लेटर दो होंगे, उनमें से एक करना पड़ेगा। समझ आया कि नहीं आया? छह नंबर का लेटर है, चार नंबर का पोस्टर है। चार नंबर का क्या है? पोस्टर है। ईमेल कितने का है? चार नंबर का। ईमेल आपको पता है किस तरह से लिखना है, ठीक है। ना हुआ तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, ठीक। उसके बाद आ, या तो रिपोर्ट लिखनी होगी या पर्सनल अकाउंट लिखना पड़ेगा। ये ऐसे टाइप ही होता है, ये आठ नंबर का। समझ आया कि नहीं आया? जैसे मैं आपको ऐसे बताता as as a reporter with a great Kashmir write a report on increasing the menace of drug abuse in Jammu and Kashmir. मतलब ड्रग अब्यूज के बारे में लिखना, तो जैसे आप ऐसे लिखते हो वैसे ही लिखना होता है, बट थोड़ा ध्यान रखना कि कितने वर्ड्स का लिखना है और कितने नंबर का है, ताकि टाइमिंग के साथ आप अपना पेपर कंप्लीट कर सको। इंग्लिश का पेपर ईजी होता है बट लेंथी होता है, ठीक। उसके बाद है एट एरर्स होंगे, आठ सेंटेंस दिए होंगे, उन एरर्स को आपने क्या करना है, ठीक होना है। जैसे जहाँ वर होगा वाज लगाना है। यहाँ पे थोड़ी बच्चे को डिफिकल्टी आ सकती है, इससे पहले कहीं पे भी डिफिकल्टी नहीं आ सकती, ठीक है। कुल मिला के सेक्शन बी में से आएँगे तकरीबन तकरीबन तीस मार्क्स का पेपर आएगा। अगर आप चार और छह दस, दस और चार कितने हो गए, दस और चार चौदह, चौदह और आठ कितने हो गए, चौदह और आठ बाईस, बाईस और आठ कितने हो गए, तीस नंबर हो गए। उसके बाद है लिटरेचर, मतलब बुक में से कितना आएगा। बुक में से देखो ध्यान से, आपको एक पोइम, पोइम का कोई भी पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसमें से सवाल पूछे जाएँगे चार नंबर के, ठीक है। फिर उसके बाद बुक की में से बी पार्ट होगा, तीन सवाल दिए जाएँगे, दो का सवाल आंसर देना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने हमेशा रहेगा। फिर अगले ही आंसर द थ्री, पाँच में से कोई तीन सवाल करने, हर सवाल तीन नंबर का है, ठीक है। फिर थोड़ा बड़े सवाल आ जाएंगे डेढ़ सौ से दो सौ दो सौ मार्क्स के, उसमें क्या होंगे, दो सवाल होंगे, उनमें से कोई एक करना पड़ेगा, एक सवाल छह नंबर का, ठीक है। उसी तरह से फिर एक सौ बीस और डेढ़ सौ वर्ड का सवाल करना है, दो सवाल होंगे, उसमें क्या होगा, आर होगा और वो पांच नंबर का होगा। जब इसको आप सम टोटल करते हो ये बनते तीस नंबर का। अच्छा फरजाना जी पेपर आ गया है, अब आपने पढ़ना शुरू कर देना है, ठीक है। अब ये नहीं सोचना है कि यार मैं आज नहीं कल पढ़ूंगी, कल नहीं परसों पढ़ूंगी। एक बेहतरीन तरीके से टाइम टेबल बनाओ। आपको पता है कि आपने ये वाले तीस नंबर पूरे करने हैं पहले, क्योंकि ये तीस नंबर आते हुए ना तो वो वाले जुगाड़ हैं, मतलब ईमेल, रिपोर्ट, पोस्टर, एसे लिखना, पोस्टर बनाना और उसके बाद वो पैसेज वाले क्वेश्चन है, वो वो उसकी कोई गैस नहीं हो सकती। बात समझ है कि नहीं है? वो एग्जामिनर का जो मन करेगा वो वही पूछेगा। होप आपको इस वीडियो से फायदा होगा। उठो उठो, पढ़ना शुरू कर लो, पेपर नजदीक है। अच्छा, मैं आपकी इसी तरह से छोटी छोटी वीडियो से मदद करता रहूंगा और मैं आपसे वादा कर चुका हूं कि मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के वन शॉट आपके लिए लाऊंगा। हो सके तो केमिस्ट्री का वन शॉट शुरू करूंगा मैं आ, कल से ही। फिजिक्स के मैं आठ वन शॉट आपके लिए jkbose के पैटर्न के बना चुका हूं इसी भी इसी ही चैनल पे। एक और चीज याद रखना, एक मैं वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं आपको पूरे नोट्स शेयर करूंगा फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के PDF फॉर्म में, उसका लिंक उसी वीडियो के नीचे होगा। Thank you, thank you so much. पढ़ते रहे, बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के चक्करों में नहीं पढ़ना, ठीक है। माँ बाप की बात मानना, पढ़ते रहना, पढ़ते रहना, पढ़ते रहना, पढ़ते रहना, ठीक है। आ, बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में, आ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शुभ रात्रि, जय हिंद।